Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको दो बहुत ही आसान तरीके से मोजे बनाना बताऊंगी और मेरे चैनल और वीडियो से रिलेटेड सभी अपडेट्स के लिए आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब मैं आपको बता देती हूँ कि हमें मेजरमेंट कैसे लेना है। तो सबसे पहले आप अपने पाँव की लेंथ जो है, फुट की लेंथ को मेजर कर लें और जितना भी आएगा आप उसमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ऐड करें। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में ये नौ इंच की लेंथ आ रही है, उसमें मैं डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ, तो साढ़े दस इंच का मैं मेजरमेंट रखूंगी। उसके बाद आपके जो पाँव की सबसे चौड़े भाग के फ्रंट वाले हिस्से की जो गोलाई आएगी उसको हमें मेजर करना है। तो ये मेरे उसमें साढ़े आठ इंच का आ रहा है और उसमें हमें क्या करना है, एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो साढ़े आठ में एक इंच में एक्स्ट्रा ऐड कर रही हूँ तो आया साढ़े नौ इंच। तो उसी हिसाब से मैंने ये दो कपड़े के पीस कट कर लिए हैं दोनों पाँव के लिए। ये लेंथ है, देखिए पाँव की जो लेंथ लेनी थी वो साढ़े दस इंच की मैंने यहाँ पे रखी हुई है। नौ इंच था, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया तो साढ़े दस हुआ। और ये पाँव की जो गोलाई हमने नापी थी साढ़े आठ थी, तो मैंने यहाँ पर एक इंच बढ़ा के साढ़े नौ इंच लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको विड्थ वाइज बिल्कुल सेंटर से इस तरह से फोल्ड करना है और सेम इसी तरह से दूसरे वाले को भी सेंटर से फोल्ड कर देना है। अब हमें क्या करना है, इसका बिल्कुल सेंटर मार्क करना है। ये जो लेंथ है लगभग लगभग इसका सेंटर पे हमें मार्क करना है। तो दोनों हिस्सों में आप सेंटर पे मार्क कर लें। तो सेंटर पे मार्क करने के बाद मैं आपको पहले एक पार्ट का बना के दिखा देती हूँ कि किस तरह से बनाना है। तो सेंटर मार्क कर लिया है, अब हमें इसको ओपन करना है इस तरह से। अब इसमें पाइपिंग लगानी है। तो पाइपिंग लगाने के लिए मैंने कपड़े का पीस लिया हुआ है और इसकी चौड़ाई जो है वो ढाई इंच की है। अब इसको बिल्कुल सेंटर से हमें फोल्ड करना है। ये जो निशान है इसके दोनों में से कोई भी एक तरफ पे हमें इसको लगा लेना है। तो यहाँ पर मैं इसको लगा रही हूँ, इस तरह से पाइपिंग लगाई है और यहाँ पे हमें आधा इंच की दूरी पे यहाँ पे इस तरह से सिलाई लगा देनी है। तो ये मैं आपको सिल के दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसमें सिलाई लगा दी है आधा इंच की दूरी पे। सेम इसी तरह से दूसरी साइड में भी लगा लिया है। अब हमें इसको इस तरह से पीछे की तरफ को टर्न कर देना है और बाहर पे यहाँ पे सिलाई लगानी है। सेम इसी तरह से दूसरी साइड में भी पीछे को टर्न करके इसमें सिलाई लगा देनी है और पाइपिंग बनानी है। तो ये देख सकते हैं मैंने दोनों तरफ पे इस पे पाइपिंग लगा दी है। अब हमें इसको बिल्कुल सेंटर से इस तरह से फोल्ड कर देना है सीधी तरफ को और इसके जो ये ओपन वाली साइड है जहाँ पे पाइपिंग नहीं लगी है यहाँ पर अब हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे मैं निशान लगा लेती हूँ, आधा इंच की दूरी पे यहाँ पे सिलेंगे और पाइपिंग से बाहर को इस तरह से निकाल देंगे। तो यहाँ पे सिलने के बाद ये इस तरह से यहाँ पे ओपन रहेगा यहाँ से पाँव इंसर्ट करने के लिए। और इसमें अब मैं आपको इस तरह से सिलाई लगा के दिखाती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर इसमें इस तरह से सिलाई लगा दी है।
और नज़दीक से देखिए, यहाँ से सिलना स्टार्ट किया था और पाइपिंग वाले हिस्से में बाहर को निकाल दिया। पाइपिंग इस तरह से ज्वाइन हो गई है यहाँ पर। अब हमें क्या करना है, इसको बिल्कुल सेंटर पे इस तरह से फोल्ड करके रखना है और ये जो सिलाई है ये बीच में आनी चाहिए। और यहाँ पे देखना है जो अंगूठे वाला हिस्सा है वो थोड़ा सा छोटा होना चाहिए और उंगलियों वाला हिस्सा थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। तो इस तरह से आप इसको रखें यहाँ पर। और यहाँ पर अब आप अब अंगूठे का निशान बना लें। आप चाहें तो पाँव रख के भी यहाँ पर marking कर सकते हैं। मैं यहाँ पे हाथ से ही marking कर रही हूँ और यहाँ पे उंगलियों का शेप भी बना लेना है। इस तरह से बनाना है। अब इसी marking के ऊपर हमें यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अब जितनी भी सिलाई लगाई है उससे आधा इंच दूरी पे हमें इसको कट कर देना है और एक छोटा सा कट यहाँ पे जहाँ सेंटर वाली सिलाई है यहाँ पे लगा देना है। ध्यान रहे कि सिलाई ना कटे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसको कट कर दिया है। अब हमें इसको बिल्कुल सेंटर से वापस से इस तरह से फोल्ड करना है और ये जो ओपन वाला हिस्सा है इसको भी सिलाई लगानी है, लेकिन यहाँ पे एड़ी के लिए हल्का सा राउंड देते हुए हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। देखिए इस तरह से। तो इसमें मैं सिल के दिखाती हूँ आपको। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसमें सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पर भी आधा इंच की दूरी करते हुए कट करना है और फिर इसको हमें सीधी तरफ को टर्न कर देना है और ये मोजा बनके हमारा तैयार हो गया है। सेम इसी तरह से आप दूसरी साइड का मोजा भी बना लें। और ये देखिए पाइपिंग भी यहाँ पे अच्छे से लग गई है और ये socks बनके हमारे तैयार हो गए हैं। अब ये सेकंड टाइप के socks मैं आपको बनाना बता देती हूँ। तो मेजरमेंट सेम उसी तरह से रहेगा। तो देखिए मैंने सेम उसी मेजरमेंट के दो पीसेस कट करे हैं, साढ़े दस इंच का लंबा और साढ़े नौ इंच चौड़ा मैंने दो पट्टियां कट करी हैं दोनों पाँव के socks के लिए। मैं पहले आपको एक पाँव का बना के दिखा देती हूँ। तो ये लेंथ है और ये विड्थ है, यानी कि साढ़े नौ इंच। तो साढ़े नौ इंच वाले हिस्से को हमें इस तरह से बिल्कुल सेंटर से फोल्ड कर देना है। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ शो करना भूल गई कि मैंने यहाँ पे दो कपड़े लिए हुए हैं, एक के ऊपर एक रखे हुए थे। एक ब्लू कलर का है प्लेन कपड़ा और एक प्रिंटेड कपड़ा है। और इसके बाद हमें क्या करना है, फोल्डेड वाली साइड में ऊपर एक कोने से लगभग साढ़े पाँच इंच पे एक निशान लगाना है। अगर आप बड़े साइज के मोजा बना रहे हैं तो छह इंच पे निशान लगाएं। मैंने यहाँ पे साढ़े पाँच इंच पे निशान लगा लिया है। अब यहीं से अंदर को 1.25 इंच पे निशान लगाना है। अगर बड़े साइज का है तो डेढ़ इंच पे निशान लगाएं और इन दोनों पॉइंट्स को मिला देना है और इसको भी नीचे को यहाँ पर हमें स्ट्रेट ज्वाइन कर देना है। इसके बाद यहाँ पर मैं हल्का सा एक राउंड शेप दे दे रही हूँ, कोने पे हल्का सा घुमाव दे दिया है। अब इस सेम इसी marking के ऊपर हमें इसको कट कर लेना है।
और ये cutting पूरी हो चुकी है। अब इसको मैं ओपन करके रख देती हूँ इस तरह से। तो यहाँ पर आप देखेंगे, देखिए दो लेयर में कपड़ा है। अब पहले मैंने प्रिंटेड कपड़ा लिया है, ये सीधी तरफ है और सीधी तरफ के ऊपर हमें दूसरा कपड़ा रखना है। और यहाँ पर आप देखेंगे दोनों के सीधी तरफ एक दूसरे की ओर मुंह करते हुए होनी चाहिए। अब हमें क्या करना है, ये जो राउंड वाला हिस्सा है यहाँ पर आधा इंच की दूरी पे हमें सिलाई लगा लेनी है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा ली है। अब जहाँ पर भी सिलाई लगाई है यहाँ पे छोटे छोटे से हमें कट्स लगा लेने हैं और ध्यान रहे कि सिलाई ना कटे। अब क्या करना है, इस कपड़े को हमें पीछे की तरफ को टर्न कर देना है और इसके बाद यहाँ पर आप इसमें प्रेस कर लें और इसमें टॉप स्टिच लगा लें। तो देखिए मैंने प्रेस करने के बाद इसमें यहाँ पे टॉप स्टिच भी लगा ली है। अब हमें क्या करना है, इसको बिल्कुल सेंटर से इस तरह से फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर इसका राउंड शेप देना है यहाँ पे एड़ी एड़ी के लिए। देखिए यहाँ पे आधा इंच की दूरी पे इस तरह से घुमाते हुए हमें यहाँ पर पूरे में यहाँ साइड तक, देखिए यहाँ से इस तरह से सिलना है, यहाँ साइड तक। देखिए मैंने यहाँ पे साइड तक सिलाई लगा दी है पूरे बॉटम वाले हिस्से में। यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको मैं यहाँ पे ऐसे राउंड में कट कर दे रही हूँ और उसके बाद हमें बिल्कुल सेंटर से फोल्ड करना है। और इसको फोल्ड करने के बाद यहाँ पर आप या तो अपने अंगूठे वाला शेप बना सकते हैं जैसे हमने पहले में बनाया था, या फिर आप इसको शूज़ की तरह यहाँ पे खाली राउंड शेप दे के भी सिल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इस तरह से राउंड शेप वाला बना रही हूँ, तो यहाँ पर मैं marking के ऊपर सिलाई लगा दूंगी। तो देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब एक्स्ट्रा कपड़े को हमें आधा इंच की दूरी पे कट कर देना है और इसको हमें सीधी तरफ को टर्न कर लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे socks बन के ये तैयार हो गए हैं। सेम इसी तरह से हमें दूसरे पाँव का भी बना लेना है।